क्या है vashikaran mantra? क्या आपकी बात पर कोई ध्यान नहीं देता? क्या आपकी बात को अनसुना किया जाता है? क्या आपको तवज्जो नहीं दी जाती? अगर ऐसा है तो आज ही करें उपाय। जानिए वशीकरण के 5 उपाय। बताएंगे पंडित vaibhava nath sharma ठीक 7 बजे।
नमस्कार, सुबह के 7 बजने को है। मैं हूं पंकज भार्गव। हमारी खास पेशकश आपकी किस्मत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज शनिवार है, कैसा रहने वाला है आपका आज का दिन और क्या कहते हैं आपकी किस्मत के सितारे, ये सब कुछ जानेंगे। हमारे साथ हर बार की तरह स्टूडियो में उपस्थित हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित vaibhava nath sharma. साथ ही इनसे आज ये भी जानेंगे कि vashikaran mantra क्या होता है, क्या आपकी बात पर कोई ध्यान नहीं देता, क्या आपकी बात को अनसुना कर दिया जाता है। यदि आपके साथ ऐसा होता है तो आज ही जानिए आप वशीकरण के मंत्र। लेकिन सबसे पहले आज का पंचांग क्या कहता है, आइए पंडित जी से वो जान लेते हैं। जी पंडित जी।
जी पंकज जी, आज का पंचांग है विक्रम संवत 2068, मास है श्रावण। आज की तिथि कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है, शनिवार का दिन, नक्षत्र है अश्विनी, योग है शूल, करण है कौलव। और आज जो त्योहार पड़ रहा है वो दुर्गाष्टमी का त्योहार है, जिसे कालाष्टमी भी कहते हैं।
बिल्कुल, तो आज vashikaran mantra के बारे में पंडित जी हमें बताने वाले हैं। एक बार फिर जान लेते हैं vashikaran mantra के बारे में।
क्या है vashikaran mantra? क्या आपकी बात पर कोई ध्यान नहीं देता? क्या आपकी बात को अनसुना किया जाता है? क्या आपको तवज्जो नहीं दी जाती? अगर ऐसा है तो आज ही करें उपाय। जानिए वशीकरण के 5 उपाय। बताएंगे पंडित vaibhava nath sharma ठीक 7 बजे।
और जैसे कि आपको मालूम है, इस प्रोग्राम का सबसे महत्वपूर्ण जो अंग होता है वो होता है आपकी राशियां। जी हां, आपकी राशियों के बारे में भी जानेंगे कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना, ये भी पंडित जी से जानेंगे। लेकिन जैसे कि हमने जिक्र किया vashikaran mantra के बारे में, पंडित जी क्या होता है ये vashikaran mantra?
पंकज जी, एक ऐसी प्रक्रिया है, मंत्र और साधना की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसको जाप करके आप इच्छित व्यक्ति को अपने पक्ष में कर सकते हैं। और ऐसा हमें शास्त्र उस समय गवाही देता है जब आप किसी ऐसे मोड़ पे खड़े हो, जीवन के ऐसे दोराहे पे आ जाएं कि आपके सामने कोई और दूसरा मार्ग ना बचे, तब जाकर के इन मंत्रों का प्रयोग करना चाहिए। आपके साथ कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए जहां आपको स्वयं को सिद्ध करना पड़े कि आप सच हैं, आपने कोई गलत कार्य नहीं किया और जो आपके सामने वाला है वो आपके साथ धोखा कर रहा है और आपको ये सिद्ध करना है समाज में, ये परिवार में प्रूव करना है कि आप अपनी जगह पे बिल्कुल सही हैं, तब इन मंत्रों का प्रयोग स्वयं आपको कर लेना चाहिए या आप योग्य आचार्यों के द्वारा भी इन मंत्रों का प्रयोग करवा सकते हैं।
तो क्या इनको दायरे में भी रखा जाता है, कुछ लिमिट्स हैं इनके?
जी बिल्कुल, इन मंत्रों के प्रयोग के सर्टेन लिमिट्स होते हैं। इनके लिए आपको बहुत चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ये कोई ऐसे आम मंत्र नहीं है, ये सर्वसाधारण मंत्र नहीं है, ये बहुत ही जो है गूढ़ मंत्र है जो आज भी समाज के आम धारा में, मुख्य धारा में नहीं है। तो इसलिए जब भी आप इनको करते हैं किसी योग्य आचार्य की देखरेख में करें। और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि जब कोई अपरिहार्य स्थिति आ जाए, अर्थात कोई इमरजेंसी की स्थिति हो, तभी आपको इन मंत्रों का प्रयोग करना चाहिए। ऐसे मंत्र, ऐसे प्रयोग आपको अपनी दैनिक लालसा पूरी करने के लिए या आपको किसी को अट्रैक्ट करना है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का झगड़ा हो गया अट्रैक्ट करने के लिए, ऐसा कभी नहीं कर सकते। जब परिस्थिति बहुत ज्यादा अपरिहार्य हो, आपको स्वयं को सिद्ध करना पड़े, मैंने बताया, ऐसी परिस्थिति में ही इन मंत्रों का प्रयोग करना चाहिए।
बिल्कुल, तो आइए पंडित जी से जान लेते हैं पहला मंत्र जो है vashikaran mantra, वो क्या है।
पंकज जी, भगवान श्री कृष्ण जो है वो स्वयं मोहन और सम्मोहन के अपने आप में बहुत बड़े देवता माने जाते हैं। तो इसका सबसे बड़ा मंत्र जो है वो पहला मंत्र ओम क्लीं कृष्णाय नमः। अगर आप किसी व्यक्ति को ध्यान करके और संकल्प के साथ ये ध्यान करके करते हैं कि हे प्रभु आपकी कृपा से व्यक्ति मेरे वश में हो जाए और मेरा साथ दे, मेरी जो ये विषम परिस्थिति है, जिस दुविधा में मैं फंसा हूं, मुझे स्वयं को सिद्ध करना है, मुझे परिवार और समाज के सामने स्वयं को सिद्ध करना है, ऐसे में ये व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। यह व्यक्ति मेरे साथ आ जाए और मेरा साथ दे, मुझे स्वयं को सिद्ध करने में आसानी हो जाए। आप भगवान श्री कृष्ण के समक्ष ऐसा संकल्प लेकर के करेंगे तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। मंत्र एक बार पुनः सुन लें, ओम क्लीं कृष्णाय नमः। इस मंत्र का जाप करने से जिस भी इच्छा के साथ आप करेंगे, जिस भी व्यक्ति को आप अपने तरफ मोल्ड करना चाहते हैं, सम्मोहित करना चाहते हैं, वो आपके वश में हो जाएगा।
और vashikaran mantra के रिएक्शंस भी हो सकते हैं, उस बारे में भी पंडित जी से जानेंगे। लेकिन राशियों के सफर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहली राशि जो है वह है एरीज यानी कि मेष राशि। इनके जातकों के लिए पंडित जी का क्या कहना है, आइए इन्हीं से जानते हैं।
मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की दिनचर्या में आपको अपने परिवार में बच्चों से जुड़ी सफलता की जो आपकी लालसा थी कि आपके बच्चे भी सफल हो जाएं, आपकी ये मनोकामना पूर्ण हो सकती है। आज के दिन बुद्ध देव का ध्यान कर लेना, बुद्ध ग्रह के निमित्त कुछ दान करना और मंत्रों का जाप करना, ओम बुम बुद्धाय नमः मंत्र का जाप करना विशेषकर आपको लाभ दे सकता है। आज के दिन आर्थिक निवेश से बचने का प्रयास करें।
और दूसरी राशि आती है टॉरस यानी कि वृषभ राशि।
वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए सबके साथ मिलकर, परिवार के साथ मिलकर के यदि आप धार्मिक स्थान पर जाने की इच्छा रखेंगे और वहां जाएंगे तो आपको जीवन में बहुत अच्छे सकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। आज की दिनचर्या में आज भगवान शिव के ऊपर लाल चंदन अर्पित करना आपके लिए बहुत अच्छा फलित हो सकता है। अन्न का अर्थात मां अन्नपूर्णा का अनादर, अपने समक्ष आए हुए अन्न का अनादर आज की दिनचर्या में कम से कम न करें आप।
बिल्कुल आज आपको दान करना है और अन्न का अनादर तो वैसे आपको कभी भी नहीं करना चाहिए और आज तो विशेषकर बिल्कुल नहीं करना है आपको। जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि, इनके जातकों के लिए क्या कहेंगे पंडित जी?
जी, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए नौकरी में किसी सहकर्मी के व्यवहार से आज मन थोड़ा दुखी हो सकता है, उदास हो सकता है। तो ऐसी परिस्थिति से बचने के लिए एक गांठ हल्दी की लेकर के अपने वर्क टेबल पर रखना, कर्म स्थान में रखना आपको बहुत अच्छा लाभ देगा। कार्य क्षेत्र में बहुत ज्यादा जल्दीबाजी ना करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा।
तो आज जैसे कि आपको मालूम है शनिवार का दिन है, पंडित जी वशीकरण मंत्रों के बारे में हमें बता रहे हैं। पंडित जी, क्या इसके रिएक्शंस भी होते हैं?
जी बिल्कुल पंकज जी, इनके रिएक्शंस भी होते हैं, क्योंकि ये जैसे मैंने एक बताया कृष्ण जी का मंत्र है, उसके साथ साथ और भी जो दूसरे मंत्र हैं, ये मंत्र या तो दुर्गा सप्तशती के हैं या किसी बहुत ही ऐसे दुर्लभ ग्रंथ से हैं कि जिनको बहुत ज्यादा ध्यान से प्रयोग करना चाहिए। दुर्गा सप्तशती के कोई भी मंत्र आप बिना कवच अर्गला कीलक किए कर नहीं सकते। अगर आपने जरा सी भी लापरवाही की तो इसके आपको बहुत गंभीर परिणाम भोगने पड़ सकते हैं। आपने अगर मान लीजिए अपनी किसी छोटी सी लालसा के लिए इसका प्रयोग कर लिया, आप चाहते थे आपका कोई दोस्त आपसे रूठ गया है, कोई मित्र आपसे रूठा है, आप उसको मनाना चाहते हैं, कंट्रोल करना चाहते हैं, आप कर तो सकते हैं, लेकिन आने वाले भविष्य में इन मंत्रों के अनायास प्रयोग के दुरागामी परिणाम होते हैं। तो बहुत सोच समझ करके जहां अनिवार्य हो, जहां आप सच हो, जहां आपके लिए बहुत ज्यादा आवश्यक हो, वहां पे प्रयोग करिए। निश्चित ही ये सारे मंत्र आपकी सहायता के लिए ही बनाए गए।
तो हम पूरी उम्मीद करते हैं कि पंडित जी जिन बातों का ख्याल रखने के लिए आपको बोल रहे हैं उनको आप जरूर अमल में लाएंगे तो निश्चित तौर पर आपको फायदा होगा। दूसरा मंत्र क्या है, vashikaran mantra, आइए अब उसके बारे में पंडित जी से जान लें।
पंकज जी, जो दूसरा मंत्र है ये दुर्गा सप्तशती का बहुत ही चमत्कारी मंत्र है। इस मंत्र का इतना अच्छा प्रभाव है कि अगर आप इस मंत्र को नियमित 40 दिन तक 108 बार करते हैं तो कोई कितना भी ज्ञानी व्यक्ति हो, कितना भी बुद्धिमान हो, वो आपके नियंत्रण में आ ही जाएगा, अर्थात आपके वश में हो जाएगा। तो इस मंत्र के बारे में मैं आपको बताता हूं, बड़ा ही चमत्कारी मंत्र है। ज्ञानी नामपि चेतांशी देवी भगवती हिसा ग्रह बलादा कृष्ण मोहाय महामाया प्रयक्षति। एक बार पुनः सुन लीजिए, ज्ञानी नामपि चेतांशी देवी भगवती हिसा ग्रह बलादा कृष्ण मोहाय महामाया प्रयक्षति। अर्थात आप मां से आराधना करते हैं कि हे मां, जिस व्यक्ति के नाम के लिए मैं जिस मंत्री व्यक्ति को नियंत्रित करने के लिए मैं मंत्र कर रहा हूं, वह व्यक्ति कितना भी ज्ञानी हो, कितना भी बुद्धिमान हो, उसके ग्रह बल कितने भी अच्छे हो, लेकिन इस मंत्र के प्रभाव से वह मेरे नियंत्रण में आ जाए, आप ऐसी कृपा करें। और मां दुर्गा की कृपा से ऐसा होता भी है। तो इस मंत्र का लाभ आप बहुत अच्छा ले सकते हैं।
पंडित जी, प्रोनाउंसिएशन और उच्चारण के बारे में आपने कहा क्योंकि संस्कृत निष्ठ ये श्लोक होते हैं, मंत्र होते हैं, कई बार आप इनका उच्चारण करते हैं तो उच्चारण दोष होता है, तो उसके लिए भी कुछ आप उपाय बताते हैं?
जी बिल्कुल, उसके लिए उपाय तो होते ही हैं, लेकिन किसी भी जातक को प्रयास अपनी तरफ से यही करना चाहिए कि अगर आप उसका उच्चारण शुद्ध करेंगे तो आपको उसके लाभ भी मिलेंगे और किसी प्रकार का दोष नहीं होगा। अन्यथा अगर आपने जरा सा भी इसका अशुद्ध उच्चारण किया और उसका कहीं अर्थ बदल रहा है तो निश्चित आपके लिए वो खतरनाक भी हो सकता है।
बिल्कुल, तो राशियों के सफर में आगे बढ़ते हैं। अब बारी आती है कर्क राशि।
कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए निवेश द्वारा इस समय का भरपूर लाभ प्राप्ति का योग दिखाई देता है। सफलता हेतु आज की दिनचर्या में हरे वस्त्र का प्रयोग करना, कम से कम एक हरी रुमाल अपने साथ रखना आपको बहुत अच्छा लाभ देगा।
आज के दिन बहुत सोच समझ करके काम करना चाहिए।
बिल्कुल, और अब बारी आती है लियो यानी कि सिंह राशि।
सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए काम के कारण तनाव की स्थिति बनेगी, तो आज की दिनचर्या में परिवार और काम कार्यक्षेत्र का दोनों का दबाव रहने वाला है। आपको करना यह है कि एक हल्दी की खड़ी गांठ ले लीजिए और आसपास के किसी भी जल स्थान में प्रवाहित कर दीजिए, बहुत उत्तम लाभ मिलेगा। जो तनाव की स्थिति है वो उससे आप मुक्त हो जाएंगे। मध्य रात्रि में आज की दिनचर्या में स्नान न करें तो आपके स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा लाभदायक होगा।
तो जैसा कि आपको मालूम है, अगर आप शुरू से ही हमारा ये प्रोग्राम आज देख रहे हैं तो पंडित जी vashikaran mantra के बारे में बता रहे हैं, क्या ये मंत्र होता है और इनके रिएक्शंस तो नहीं होते, और ये सब बातें हम इनसे जान ही रहे हैं। पंडित जी, फायदा क्या क्या होता है इससे, एक बार बता।
देखिए पंकज जी, इसके फायदे तो बहुत ज्यादा हैं। अगर कोई व्यक्ति आपके परिवार में आज जैसे अक्सर देखा गया है रिजल्ट्स आते हैं और बच्चे घर छोड़ के चले जाते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में हम लोग इन मंत्रों का प्रयोग करवाते हैं योग्य आचार्यों के द्वारा, उनकी देखरेख में, और बहुत अच्छे परिणाम मिले। और अगर कभी ऐसा हो जाए कि आपसे कोई आपका बहुत घनिष्ठ व्यक्ति, आपने अपनी तरफ से पूरी ईमानदारी रखी, परिवार में कुछ क्लेश हो गया, परिवार का कोई बहुत अभिन्न अंग आपसे रूठ करके चला गया, तो उसको दोबारा उसके ऊपर विश्वास पाने के लिए, अपने पक्ष में लेने के लिए इन मंत्रों का प्रयोग बहुत ज्यादा चमत्कारी लाभ देता है।
तो चलिए अब लगे हाथ तीसरा मंत्र भी बता दीजिए, vashikaran mantra.
जी अवश्य पंकज जी, ये तीसरा मंत्र बड़ा ही चमत्कारी मंत्र है। ओम नमो नारायणाय सर्वलोकान मम वश्य कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का जाप कर लेना। आपको जिस भी व्यक्ति के नाम से आप इस मंत्र को करेंगे, जिसके लिए ध्यान करके करेंगे, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। मंत्र एक बार पुनः सुन लीजिए, ओम नमो नारायणाय सर्वलोकान मम वश्य कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का जाप करने से आप पूरे लोक को मोहित कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अगर किसी व्यक्ति विशेष को आप करना चाहते हैं तो सर्वलोक के जगह उस व्यक्ति का अगर आप नाम जोड़ देंगे तो बहुत अच्छा लाभ और बहुत जल्दी।
अर्थात बता दीजिए हम।
देखिए, इसमें सीधा सीधा अर्थ है इसका कि आप भगवान श्री नारायण से आराधना करते हैं कि हे प्रभु, आपके कृपा से सर्वलोक को वश करने की, वशीकरण को करने की शक्ति मेरे अंदर आ जाए। और इसका ध्यान करके अगर आप करेंगे, जैसे मैंने बताया कि अगर इसी परिस्थिति में इसी मंत्र का प्रयोग आप किसी व्यक्ति विशेष के लिए करना चाहते हैं तो सर्वलोक की जगह आप उस व्यक्ति का नाम जोड़ दीजिए, आपका काम चुटकियों में बन जाएगा।
पंडित जी, अब जो राशि आ रही है उसमें मेरी खासी दिलचस्पी रहती है, कारण आपको मालूम जी, कन्या राशि की बारी आती है।
जी बिल्कुल, क्योंकि ये आपकी नाम राशि बनती है। जी, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए नए रिश्ते बनाने के लिहाज से आज का समय काफी अच्छा है। तो पंकज जी का स्वभाव भी ऐसा है कि हमेशा इनके मित्र बनते रहते हैं, तो आज का दिन आपको इस मामले में और अच्छा लाभ दे सकता है। पशु पक्षियों को अगर आप चारा देंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। दक्षिण मुख भोजन न करें, यह आपको आज अवश्य ध्यान रखना है।
अब बारी आती है लिब्रा यानी कि तुला राशि की। इनके जातकों के लिए पंडित जी का क्या कहना है, आइए इन्हीं से जानते हैं। पंडित जी।
तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए निकटवर्तियों और संबंधियों के साथ आपके रिश्तों में कुछ खटास और तनाव की स्थिति दिखाई देती है, तो आज अपने रिश्तों को लेकर के बहुत ज्यादा सचेत और संवेदनशील रहना चाहिए। आज की दिनचर्या में आप भगवान शिव की आराधना करेंगे और बड़े बुजुर्गों की बात को अगर आप दिल से नहीं लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा।
बिल्कुल, और आज vashikaran mantra के बारे में चूंकि हम पंडित जी से जान रहे हैं, तीन मंत्रों के बारे में अभी तक हमें बता चुके हैं। बारी आती है चौथे मंत्र की।
पंकज, ये चौथा जो मंत्र है ये या सूत्र जिसको कह लें, ये प्रयोग है, तो इसको आप बोनस मान सकते हैं। मंत्र के साथ साथ कुछ ऐसी भी चीजें होती हैं जिनको आप दैनिक दिनचर्या में करेंगे तो भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। आप किसी को अगर सम्मोहित करना चाहते हैं, इस जो मैं प्रयोग बताने जा रहा हूं, चौथा जो सूत्र है, इसके बारे में कहते हैं कि ये पूरी पूरी सभा को मोहित कर सकता है। अगर आपने इस तिलक को धारण कर लिया, इसका प्रयोग कर लिया और करके कहीं किसी सभा में जाते हैं, किसी पार्टी में जाते हैं, तो आपकी ही चर्चा हर तरफ रहेगी, आप सबको अट्रैक्ट कर सकते हैं। करना यह है कि तुलसी का चूर्ण ले लीजिए, अर्थात तुलसी की पत्तियों का चूर्ण ले लीजिए। सहदेई एक जड़ होती है, एक तरीके का वृक्ष होता है जो आम तरीके से उपलब्ध है। तो सहदेई के जड़ की रस अगर आप लेकर के उस तुलसी के चूर्ण में मिला करके एक तिलक बना लें, उसको धारण करके किसी सभा में चले जाएं या किसी ऐसे व्यक्ति के समक्ष चले जाएं जिसको आप नियंत्रित करना चाहते हैं, कंट्रोल करना चाहते हैं, वह व्यक्ति पूरी तरीके से आपके नियंत्रण में होगा। आपके सामने जाते ही, आपके बैठते ही वो व्यक्ति आपके कंट्रोल में आ जाएगा।
तो 1, 2, 3, 4, 4 vashikaran mantra पंडित जी बता चुके हैं। अब बारी आती है पांचवें मंत्र की।
पांचवा मंत्र बड़ा ही चमत्कारी, बड़ा लाभकारी। जैसे मैंने बताया कि भगवान श्री कृष्ण की बहुत बड़ी भूमिका है, सम्मोहन के देवता माने जाते हैं। तो मोर की कलगी जो भगवान श्री कृष्ण के मुकुट में लगती है, उनके माथे को सुशोभित करती है। मोर की कलगी को पीले रेशमी वस्त्र में बांधकर अपने साथ रखने से सम्मोहन और आकर्षण की क्षमता बढ़ती है। और अगर आप श्वेत अपामार्ग की जड़, जो श्वेत आग का पत्ता जिसे कहते हैं, श्वेत अपामार्ग की जड़ को घिसकर तिलक लगाएंगे तो भी इस प्रयोग को करने से आपके अंदर जो सम्मोहन की शक्ति है, लोगों को आकर्षित करने की शक्ति है, जो प्रतिभा है, उसमें निरंतर वृद्धि होती रहती है।
बिल्कुल, तो ये यंगस्टर्स के लिए भी है। अगर आप किसी सभा में जाने वाले हैं, आपको वहां कोई स्पीच देनी है, कोई भाषण देना है, तो पंडित जी बहुत लाभकारी होगा ये।
जी बिल्कुल, बहुत लाभकारी होगा। लेकिन इसका प्रयोग मैंने बार बार कहा कि पॉजिटिव सेंस में करेंगे तो जीवन में कभी भी पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ेगा।
बिल्कुल, और अब बारी आती है स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए उच्च अधिकारियों से आज की दिनचर्या में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो आज के दिन आपको बहुत सोच समझ करके काम करना है। भगवान शिव की आराधना करें, आलस्य कभी ना करें, आज आपका दिन सफल हो जाएगा।
बिल्कुल बता दिया है, साथ ही साथ vashikaran mantra के बारे में बताया। यदि किसी कारणवश आप ये हमारा प्रोग्राम अब देखना शुरू हुए हैं, ये आप नहीं देख पाए vashikaran mantra के बारे में, तो हमारी Website है www.ibnkhabar.com। ये IBN 7 की वेबसाइट, इस पर ये पूरे आधे घंटे का प्रोग्राम आप देख सकते हैं। सजिटेरियस यानी कि धनु राशि।
धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए समस्याओं के समाधान के अवसर आज आपको मिलने वाले हैं। तो आपके कार्य क्षेत्र में और साथ ही साथ परिवार में जो भी समस्याएं चल रही थी, आज उसका आप निराकरण अर्थात हल निकाल सकते हैं। ओम जुम सह माम पालय पालय, इस मंत्र का जाप कर लेना, आज की दिनचर्या को आपको सफल बना देगा। साथ ही साथ कटु वचन न बोले, मीठे बोल बोलिए।
अब बारी आती है मकर राशि की।
मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए निजी संबंध प्रगाढ़ होंगे, संबंधों का लाभ लेने का ये उत्तम समय है। और उसके साथ साथ अगर आप सूर्यदेव की आराधना करेंगे तो आपका व्यक्तित्व और ज्यादा निखर सकता है। तो आज के दिन भगवान सूर्य को अर्घ अवश्य दें।
एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि।
कुंभ राशि वाले जातक लोगों को आज की दिनचर्या में अपने भोजन में अनियमितता के कारण स्वास्थ्य संबंधी समस्या, विशेषकर उदर कष्ट आ सकता है। तो आज के दिन अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपनी दिनचर्या को नियमित करने का प्रयास करें। आज के दिन भगवान महामृत्युंजय का ध्यान अगर आप करेंगे, महामृत्युंजय मंत्र के साथ साथ ओम बुम बुद्धाय नमः मंत्र का जाप करेंगे तो स्वास्थ्य से आपको कोई कष्ट नहीं मिलेगा।
और अब आखिरी राशि आती है मीन राशि।
मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र पर ध्यान देना आज के दिन बहुत ज्यादा अनिवार्य है। काफी लापरवाही के चलते कुछ नुकसान दिखाई देता है, तो आज के दिन आप कार्यक्षेत्र पर ध्यान दें और निवेश का ये उत्तम समय नहीं है। अगर आज के दिन विद्यार्थियों को अध्ययन सामग्री का वितरण करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अत्यधिक साहसी कार्य आज के दिन नहीं करना चाहिए।
तो चलिए समस्त 12 राशियों के बारे में हमने पंडित जी से जान लिया। पंडित जी, आपने इतनी उपयोगी जानकारी हमें दी, vashikaran mantra के बारे में बताया, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे स्टूडियो में पधारे।
आपका प्रेम, धन्यवाद।
तो चलिए यहां हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद भी IBN 7 पर खबरों का सिलसिला चलता रहेगा लगातार।